कई सारे बच्चे ये आशंका जता रहे थे कि NOTIFICATION आएगा या नहीं आएगा, तो जैसे UPSC की वेबसाइट पर आप लोग जाएंगे तो यहाँ पर इन्होंने ऑलरेडी मेंशन कर दिया गया है कि जो UPSC CSE या इंडियन फॉरेस्ट सर्विस का जो एग्जाम वो है 27 जून को ऑलरेडी जो डिक्लेयर किया गया शेड्यूल है उस पर ही कंडक्ट कराया जाएगा। और इसके लिए जो भी प्रोसीजर है वो जल्दी आप लोगों को NOTIFICATION देखने को मिलेगा यथा टाइम पर। आप लोग देखते हैं, अगर इसके ऊपर आप लोग क्लिक करेंगे तो ये NOTIFICATION अभी थोड़ी देर पहले UPSC ने पब्लिश कर दिया है। तो जिस किसी को ये लग रहा है कि जो सुप्रीम कोर्ट में केस चल रहा है उन सब चीज़ों को लेकर या फिर कोई और रीजन की वजह से कि जो NOTIFICATION है या फिर जो वैकेंसी है उनको पोस्टपोन करेंगे, कई सारे बच्चे ऐसे कमेंट कर रहे थे, तो ऐसा कुछ नहीं होने वाला है। देख, कोविड-19 एक ऐसी डिफरेंट टाइप ऑफ कंडीशन बन गई थी जिसमें UPSC को चेंज करने पड़ गए, वरना नॉर्मली UPSC चीज के लिए जानी जाती है कि एक बार जो शेड्यूल डिक्लेयर कर दिया उसमें प्रॉपर टाइम पर आप लोगों को सारी चीजें देखने को मिलेगी और किसको अटेम्प्ट दिया जाना है किसको अटेम्प्ट नहीं दिया जाना है। ये केस सुप्रीम कोर्ट में ऑलरेडी रिजर्व किया गया सुप्रीम कोर्ट के द्वारा, तो इसका भी डिसीजन आ जाएगा तो आप लोगों को उसका भी पता चल जाएगा। तो ये मत सोचिए, कोई भी डाउट मत रखिए दिमाग में कि 27 जून को पेपर नहीं होगा, वो बिल्कुल उसी दिन पेपर होगा। और इसका जो NOTIFICATION है ये भी इन्होंने बोल दिया है कि जल्दी इसको पब्लिश कर दिया जाएगा, यानी कि ड्यू कोर्स, यानी कि जो नियत समय है उसमें आप लोगों को ये NOTIFICATION देखने को मिल जाएगा। तो टेंशन मत लीजिए, NOTIFICATION जल्दी आप लोगों के सामने होगा। आप लोग अपना धैर्य बनाए रखें और जिस तरीके से प्रिपरेशन कर रहे हैं उसी तरीके से प्रिपरेशन करते रहिए। NOTIFICATION या फिर उससे रिलेटेड जो भी वीडियो है वो भी मैं आप लोगों को प्रोवाइड कराऊंगा और पूरा NOTIFICATION वो आप लोगों को टेलीग्राम पर प्रोवाइड करा दूंगा, तो वहां से जाकर आप लोग NOTIFICATION देख लीजिएगा। और कोशिश कीजिएगा कि जैसे ही फॉर्म आए एक दो दिन के अंदर अंदर अपना एग्जाम का फॉर्म भर दीजिएगा, क्योंकि उसके बाद में फिर UPSC में फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व वाला फंडा होता है, यानी कि अगर आप लोगों को स्टार्टिंग में आप लोग फॉर्म नहीं भरेंगे, अगर वो सीट भर गई तो फिर आप लोगों को प्रॉब्लम फेस करनी पड़ जाएगी, ठीक है। तो ये थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। तो जैसे ही NOTIFICATION आएगा उसके ऊपर एक डिटेल वीडियो आप लोग को देखने को मिल जाएगी। तो all the best to all of you, thanks lot for listening, जय हिंद।